हां जी बेटा यह अपना जीरा है गए चोवी नुम्बर दा लेक्चर है गए जिस अप हां होमोमोर्फिजम ओफरिंग से चैप्टर स्टार्ट किता हुए है नेक्स्ट अपनी डेफिनिशन है वह गी है कि करनल ओफरिंग होमोमोर्फिजम करनल ओफरिंग होमोमोर्फिजम करनल अपाने पहला भी किता हुए है कि करनल अपाइथे रिंग होमोमोर्फिजम दी करनल दीकल करांगे कि लेट आर तेस जी अपने कोले दो रिंग्स है ते एफ आर टू एस बी ए होमोमोर्फिजम जी अपनो यह गिवान है कि आर तो एस ता k homomorphism बना रहाएगा r into s, then the set x belongs to r, for ओहो set, जिदे विच r दे सारी elements, वस्ते fx is equal to 0 dash हो जावे, clear, clear, r दे सारी elements, जिदे x दे, r दे सारी elements, जिनना नाल, fx दी value 0 dash हो जावे, where 0 dash belongs to, capital S, is called the kernel of f, and is denoted by, kernel f नाल, जिननों denote किते जाद है, clear, पेटा, यह kernel of ring homomorphism, homomorphism अपनों given होईगा, ते r दे उनना elements, दे सेट जिनना दी fx दी value 0 dash हो जावे, तो ओ की बनोंगे, kernel of f मनोंगे, next अपने गोले theorem आजन दिये, कि जी r and s, अपने गोले 2 rings है, fr to s, भी हो, homomorphism में given है, then kernel f की होंदा, ideal of r होंदे, पिटे ही सारा pattern सीम अपने जी में, ग्रूप दे विच पहला किता सीगा, group subgroups किता सीगा, सेम ओही सारा कुछ चलेगा, उस चभी अपने kernel किता सीगा, ते kernel f नू आपा ideal show किता सीगा, group था, सेम ओही चीज़े थी है, कि हुन आपा ring था ideal show करागे, kernel f नू, kernel f आपा नूए suppose कर लिया, आपा नूँगी, according to definition, x belongs to rfx is equal to 0 दैश हो गया, फर्स्टली अपा शो किता है कि this is non-0, non-empty set ता 0 एदा element होएगा, such that f 0 is equal to 0 दैश होजेगा, यट में 0 किनू चला गया, kernel f नू चला गया, उस तो बाद आपा यदे दो elements consider किते गे, ता इनू आपा की कर दा मांगे, kernel f नू ideal शो करना, ideal दी definition दो नूँ पहला दसी होगा, x minus y आपा की करांगे, kernel f दे element शो करांगे, xr ते rx आपा शो कर दा मांगे, यदे elements नहीं की बन जाएगा, kernel f ideal of r बन जाएगा, यह easily proof हो जाएगा, देख लो बीटा, next थ्योरा है गिए, r and s b 2 rings अपानों गिवन है, ते f homomorphism गिवन है, and 1,1 भी गिवन है, means एक कोदो होगा, e homomorphism, f r 2 s is 1,1 कोदो होगा, if a non-leaf kernel f दे वेलो, अपने को लेकी होवे, 0 होवे, clear, if a non-leaf part है, पहला आपा suppose कर लाँगे, f homomorphism is 1,1, ते kernel f नो आपा 0, show कर दाँगे, clear, a kernel f गिवन अपनो, 1,1 गिवन है, ता आपाने firstly show कर देता, 0 की यह इदा element है, 0 इदा की x, kernel f इदा element है, तो उत्ते कोई ना कोई element होएगा, f x is equal to 0, dash दी value होजीगे, according to definition, ते also आपन पता, f 0 दी value की होँदी, 0 dash होँदी है, ता आपा राइट हैं साइट से equal है, ता लेफट हैं साइट से equal होजाने गया, यही चीज आपाने show करनी सीगे, next converse parts, आपा लेके चल पेगे, kernel f दी value 0 हैगी, ता आपा इनो 1, 1 शो करना है, 1, 1 शो करना है, तो आपा दो elements लेने आर दे, ते consider करलाने कि, जोना दे functions equal है, ता आपा दोनों elements नो equal शो करदा मांगी, ता आपा लेके चल पे, f x 1 is equal to f x 2, ता आपा consider कि, ता f x 1 minus x 2, इनो खोल लाँ, इनो solve करके, तो आपा लेके 0 डैश देक को लाजाएगा, ता it means की हो गया है, करना left element हो जाएगा, that is equal to 0, तो यह वानों शो हो जाएगा, easy theorem जा बेटा, काफी easy है, तो सी read करियो, तो आपा लेके जरूर देखियो, पेपर दे विचे तो आणी अलजबरा दी, काफी weak performance रही है बेटा, ते बहुत easy है, अलजबरा नो practice दी लो रहे, लिखके जरूर देखो, जो भी theorem से उगरा, तुसी याद कर देऊंगे, समझ देऊंगे, उनना नो लिखके जरूर देखो बेटा, अलजबरा फेड़ी तो आणी आएगा, पेपर दे विचे नो practice दी लो रहे, लिखन दी practice दी लो रहे, the relation of isomorphism in the set of all rings, is an equivalence relation अथि, आपाने शो करना है, कि आपानु एक isomorphism relation गिवन हैं, rings दा, तो equivalence relation होंदा है, उत्ता नो होंदे, यह equivalence relation बेटा आपा, ते इन प्रॉपर्पर्टीज जेरी हैं, डिस्क्रीच करकि आइसी शो कर दिया, कि यहीं reflexive होएगी, स्मेट्रिक आपा इनों शो करांगे, ते ट्राजिटिव प्रॉपर्पर्टी, यह ते इनों प्रॉपर्पर्टीज की करने, तुरसी यहीं विच शो करनी है, तो वोड़े क्योंकि रिंग्स दे गल कर रहे हैं, ते अपा तिन रिंग्स जेरी ओ, स्पोस कर लगते, आर एस टी, ते फिर्सली अपने अडेंट्री मेपें, आई आई टू आ लगते गी, जेरी की reflexive शो कर दमागे, ते उस्तो बाद isomorphic symmetric show करने वाज़ ते अपने R-no equivalence relation on isomorphism show करे है ना तो आपद firstly लेके चल पर की R-S दा isomorphic है ते अपद show करने नमगे S-V-R दा isomorphic है तो symmetric relation show हो जाएगा रीड़ कर लिए बिटो easy है symmetric show करने उस्तो बाद ट्रांजिटीव वर्स ते अपा R नो S दा आईसोमोर्फिक लगता है, S नो T दा लगता है, ते शो करांगे R दा T नाल भी आईसोमोर्फिसम बन रहे हैं, क्लियर बीटा ते ट्रांजिटीव प्रोपर्पर्टी अपने कोंपोजिशन वंक्षन जी रहे हैं, अपलाई करके अपने कोले रिजल्ट आ जाएगा इजी है, इजली हो जानगे, रीट करें तुसी R अपने कोले कोई रिंग है, ते आई अपानो आईडियल ओफ आर गेवने, ता आपने की करने देखो, ते आनल इस चीज नो त्यान दखनेंगे, एथे आपनो चीज गीवन हैगी कि जे आँ रिंगा, आई आईडियल ओफ आर है, ता डिफाइन अपने मैपिंग, आपने डिफाइन करांगे, आर टू आर भाई आई, बाई भाई आई, बाई प्लस आई, चीज दे त्यान दखनेंगे, इस रिजल्ट्स नो आप अगे यूज करते हैं, कि जे रिंग होवे, आईडियल ओफ आर होवे, ता आवली मैपिंग, आर टू आर भाई आई, जेरी किस तरह ने मैपिंग है, फाई ए इस एकल टू आ प्लस आर, आई, फोर ओल ए बिलोंस टू आर, अपनो इपिंग गीवन देखो, एपिमोर्फिजम शो करना वासते, आर टू आर भाई आई, फाई नो मतलब एपिमोर्फिजम शो करना वासते, आपा फरसली होमोर्फिजम शो करांगे, इजी है, आर दे दो एलिमेंट्स लगते, ए प्लस बी नो, फाई ए प्लस बी नो, फाई ए प्लस फाई बी फाई एंटू फाई बी ता होमोमोर्फिसम हो जाएगा फिर ओन्टू शो कर दमांगे क्लियर थे करनल फाई नो अपना इकल टू आई शो करनाएगे एदा आरदा इने अलिमेंट लगता सच देट फाई एकल टू अकॉर्डिंग तू गिवन कंडिशन फाई एकल हो जाएगे इदा इटेटी करनल देच देटी किवandel हो जाएगे ति फाई एदी वेल्यू हैगी अपने को लिए a प्लस i is equal to i तो अ कगले अलिमेंट r था तो अपने को लिए a कगले अलिमेंट हो गया that means kernel phi is equal to i this is the epimorphism उस तो बाद चे रहे गए काफी important theorem है lemma next theory theorem है that is the converse part of this theorem ठीक है इस theorem the converse part है जिनों की fundamental theorem of ring homomorphism भी कह जान दे fundamental theorem of ring homomorphism ते first isomorphism theorem भी कहा जान देगा clear बेटा एहे ना मैं जरे तुसी याद रखने ते ना ले ना दे स्टेटमेंट भी जाद करनी है क्योंकि तो आनों कई वरी questions पुछा जान देगा state and prove the fundamental theorem जा first isomorphism theorem ठीक है तो स्टेटमेंट की अपने को ले इस दी कि if f is homomorphism गीवन है थे देखो आर on to be given है only ring as kernel भी अपनू given है विद्धे kernel के तो आपा शो करना है इनू isomorphic देखो पहला isomorphism गीवन सीगा अपनू ठीक है आइडियल्स भी गड़ा तो epimorphism एथे अपनू epimorphism means homomorphism on to the kernel गीवन है isomorphic आपा इनू show करांगे r by k is isomorphic to ऐसा आपा ने show करना है कि मैं show करांगे देखो r by k दी गल हो रही है r to ऐसा आपा नू function f given है तहां आपा एक function consider करांगे कि जे आपा नू homomorphism given है तो ठीक natural homomorphism exist करेगा sigma r to r by की कि देखो यह चीज़ देखो यह रही है यह आपा आप देखो लो consider करांगे कि उत्ते कोई ना natural homomorphism क्योंकि आपा पिछे करके आए तो आर आपने को लिए है r to r by k की हो जीगे natural homomorphism where k is the ideal defined by sigma k is equal to x plus k for every x belongs to r clear यह आपा पिछे करके वीए है जेड़ी अपने शो करनी है आज जीज़ दो अनो given है f इस तो अपने को लिए a already exist कर दे ते a अपने जेड़ी जेड़ी proof करने उत्तो कर दी है c r by k to s किस तरह ने elements होने c x plus k is equal to f x type दे दे विच elements होने है तो सब तो पहला क्योंकि इन्हों अपने isomorphic show करना है ता इन्हों अपने शो करना है कि जो अपने लेके चले है यह well defined है well defined वरस ते अपने दो elements लगते हैं ठीक है x plus k ते y plus k दोने नों इककल शो कर दीता ते नने functions भी इककल आ जाने ते तो आपके कैसे ते well defined है ते reverse step चलोंगी तो 1-1 भी show हो जाएगा ठीक है उस तो बादे नो अपन होमोमोर्फिजम शो करना माँगे होमोमोर्फिजम बेटा करना होने यह easily है ते on to show कर दा माँगे तिन्नों चिज़ा होगी है 1-1 on to homomorphism ते ही isomorphism हो जाएगा ठीक है एड़ो आपके कैने first theorem of isomorphism next अपने को लेज़ा दे second isomorphism theorem second isomorphism theorem की हैगी कि जे i ते j अपने को ले 2 ideals of ring r ठीक है ring r दे 2 ideals है ता i by i intersection j is isomorphic to i plus j by j ए चीज़ आपने शो करना हैगी देखो इस चीज़ा ते आड़ो i ते j दोनो ideals है r दे 2 ideals of r ता j की होएगा देखो कि थो j i plus j दा ideal होएगा ते i intersection j i दा ideal होएगा clear क्योंकि j i ते j r दे ideal है i intersection j i दा ideal है j i plus j दा ideal है ता में जो आपनों आचीज गेवन है तो आपनों एहें किया मिनिक फूल है ता आप पा इनों की करांगे isomorphic show करना i to i plus j by j ता का पाइक mapping define किती f such that fx is equal to x plus j हो जाएगा clear ते i intersection j दो आपा करणल शो कर दमागे यह भीटा आप इस तरह दे त्योरा ग्रूप चे कर किया है इसली तो आपनों समझ आपनों आपनों आपने mapping दिभाण किती पहले दो वैल डिफाइड शो कर दमागे फिर दो homomorphism शो करांगे clear homomorphism दो बाद आपनों ओन्टू शो कर दमागे जो ओन्टू होगी था यह उस तो बाद आपनों फर्स्ट फर्नामेंटल थी रहाँ फर्स्ट आप पिछे किती है i plus j by j की होजेगा isomorphic to i by j i by kernel f शो कर दमागे kernel f आपनों लास्ट थी तो आपनों शो कर दमागे आइं इंटर्सेक्शन जे जे रहा और kernel f देख को लागे kernel f आपनों शो कर सब्सक्राइब कि x belongs to i यह था fx की देखको लोगा जे देखको लोगा fx दी वेलो अपने गोलेगा x plus j x कि दा होगा जेदा इलिमेंट होगा x belongs to both intersection clear सिविलर दी बेटा हाग यह नीचे लहमा लिख्या होया इसच भी आई ते जे आपनों दो आइडियल्स आर दे गिवन है ते i is a subset of j आप शो करने j by i is an ideal of r by i edit कर लोगा इसली प्रूफ हो जाएगा तो अदा next अपने को लिए हैंगी थियोरम third isomorphism theorem third isomorphism theorem की कहांदी है कि j i ते j दो ideals of ring r so that i is a subset of j then r by i upon j by i is isomorphic to r by j clear कि आजरे को i ते j r दे isomorphism ideals i is a subset of j i j the subset j r by a divided by j by i is isomorphic to r by j show करना है अपारे i cancel होगे r by j देखो i ते जे दोनो ideals है ते आज subset है तहां सारा कुछ जो लिखे एक है मिनिक फूल है ता अपा mapping define करांगे r by r by a to r by j show करांगे ते इन्हों आपा kernel शो करदा मागे clear easy first fundamental थूरम तो आजाएगा तहां आपने इन्हों well defined show करांगे जो mapping रहके चलने फिर इन्हों one one on two homomorphism show करके आपकी करदा मागे करना है physical do j by i easily proof हो जारगे बहुत सब्सक्राइब उस तो बाद आपने को लेकिए एक्जाम्पल्स आजाने है एक्जाम्पल्स एजी है बेटा रीड करके देखे हो जिए को प्राब्लम होई ता में तुझी कुछ सब्सक्राइब होगी ठीक है पेपर दित्यारी बेटा शुरू कर दो तो आड़ी डेड़शीट आ जुकिएगी बीहसी वाले डेड़शीट आ जुकिए तो अड़ा पेपर देना दित्यारी शुरू कर दो ठीक है बेटा थेंक्यू